124 देखते हैं, क्वेश्चन नंबर में बोलता है कि altitude of triangle ABC जो है 9 सेंटीमीटर है और ए बी का वैल्यू 6√3 है और CD का वैल्यू क्या है, ए है 3√3। तो हमें बताना है एंगल ए कितना होगा। ओके ब्रो, आइए देखते हैं। ऑल्टीट्यूड ए डी है तो ए बी सी हो गया, ऑल्टीट्यूड का मतलब होगा परपेंडिकुलर, ए डी का वैल्यू कितना है 9 सेंटीमीटर, ए बी है 6√3 और सी डी, सी डी जो है आपका 3√3। हमें क्या निकालना है, एंगल ए। एंगल ए को दो पार्ट में बांट कर ले, बांट लेते हैं, एक अल्फा है एक बीटा है। अल्फा एंड बीटा कैसे निकालेंगे, देखिए ए डी पता है और ए बी पता है, तो यहाँ से तो कॉस अल्फा लगा लेते हैं। कॉस अल्फा क्या आ जाएगा, A D by A B, जो कि है nine by six root three. तो इधर से क्या आ जाएगा, तीन दूना छः और मतलब रूट थ्री बाई टू आ रहा है, बात यही है। अल्फा का वैल्यू कितना हो गया, 60 डिग्री। रूट थ्री बाई टू का मतलब थर्टी डिग्री ना, सिक्सटी डिग्री नहीं होगा, थर्टी डिग्री हो गया, ठीक है। फिर हमें बीटा भी निकालना है। बीटा के लिए क्या पता है, देखो बेस एंड हाइट पता है, तो अगर हम टेन बीटा लिखेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा थ्री रूट थ्री बाई नाइन, जो कि है वन बाई रूट थ्री। ये कितना हो गया, बीटा का वैल्यू हो गया सिक्स थर्टी डिग्री, अल्फा भी थर्टी डिग्री, बीटा भी थर्टी डिग्री। तो जो एंगल ए है दोस्त वो अल्फा प्लस बीटा होने के नाते कितना हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री। देखिए सिक्सटी डिग्री किधर है, ऑप्शन नंबर डी में।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट Pyq का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।